हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास क्लास 11th का यूनिट नंबर 13 का वीडियो नंबर 34। तो बेटे ये 13वें यूनिट का 34वां वीडियो है और इससे पहले 33 वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा, जहां आप यूनिट नंबर 13 को पूरा पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो, जो एग्जाम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडीएफ नोट्स के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो kmd saharanpur। तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। आज बेटे हमारे पास यूनिट नंबर 13 अर्थात हाइड्रोकार्बन वाले चैप्टर के ncert के अभ्यास का भाग नंबर 2 है और ये ncert exercise का जो भाग नंबर 2 है ये पूरा फोकस है ojoni apghatan पर। कुछ बच्चों के कमेंट आए थे और उन्होंने कहा था कि सर ojoni apghatan के एग्जाम्पल्स भी थोड़े से और बता देते तो ज़्यादा अच्छा होता, पर यहाँ इसी वजह से मैं लेके आया हूँ सारे क्वेश्चन ojoni apghatan के एक साथ। तो ncert की एक्सरसाइज में जो ojoni apghatan के क्वेश्चन दे रखे हैं उन सबको एक साथ हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, जिससे आपका ojoni apghatan का जितना भी जो भी डाउट है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, दूर हो जाएगा डाउट। ठीक है, तो देखो एक बात बताता हूँ मैं पहले आपको, ojoni apghatan में क्या होता है। ojoni apghatan में हमारे पास जैसे मान लो कहीं भी कार्बन और कार्बन के बीच यदि कहीं डबल बॉन्ड है इस तरीके से, ठीक है, मान लो कोई भी कंपाउंड ऐसा है जिसमें डबल बॉन्ड है, तो डबल बॉन्ड पर ओजोन कैसे रिएक्शन करता है। कहीं भी आपको किसी भी कंपाउंड में इस तरह का डबल बॉन्ड दिखाई देता है तो उसके ऊपर जब आप ओजोन का रिएक्शन कराओगे ना, इस तरह ओजोन का रिएक्शन कराओगे तो ओजोन के रिएक्शन करने से क्या होता है, ये कार्बन और कार्बन के बीच का डबल बॉन्ड टूट जाता है। कार्बन और कार्बन के बीच का डबल बॉन्ड क्या होता है, टूट जाता है। और डबल बॉन्ड टूटने से तीनों ऑक्सीजन, एक तो यहाँ जुड़ेगा ऊपर इस तरीके, और एक ऑक्सीजन परमाणु यहाँ जुड़ेगा और एक ऑक्सीजन परमाणु यहाँ जुड़ेगा इस तरीके से। ये बनता है ओजोनाइड, इसे हम कहते हैं ओजोनाइड, इसे हम ओजोनाइड कहते हैं। अब ये जो ओजोनाइड बना, इस ओजोनाइड के ऊपर आप रिएक्शन कराओगे H2O की, यानी इसका जल अपघटन करोगे और जिंक की उपस्थिति में करोगे यदि आपको एल्डिहाइड चाहिए, और यदि कार्बोक्सिलिक एसिड चाहिए तो जिंक को लेने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ अब थोड़ा सा समझने वाली बात है, होगा क्या, कि जैसे ही आप इसका जल अपघटन करोगे ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा, ये वाला, और साथ साथ में ये ये वाला बॉन्ड भी टूटेगा और ये वाला बॉन्ड भी टूटेगा। ये बॉन्ड टूट जाते हैं। कितने बॉन्ड टूटे? तीन। जब तीन बॉन्ड टूटे हैं तो ये ऑक्सीजन बिल्कुल अलग हो गया, ये वाला ऊपर वाला, और ऑक्सीजन बिल्कुल अलग हुआ तो ये ऑक्सीजन इस H2O, आपको पता है H2O में एक H है एक OH है, एक H और एक OH, एक O यहाँ से भी मिल गया तो दो OH बन जाएंगे, क्योंकि एक तो H था ना, उसे भी O मिल गया, तो दो OH हो गए और जिंक है, तो यहाँ से साइड प्रोडक्ट निकलता है ZnOH का होल ट्वाइस, जिंक हाइड्रोक्साइड। और आपको जो प्रोडक्ट मिलता है ना वो कुछ ऐसा मिलता है कि यहाँ तो कार्बन के ऊपर दो बॉन्ड तो हैं ही है, और एक कार्बन और इसके पास ऑक्सीजन, इस तरह के प्रोडक्ट मिलते हैं। और ये जो दूसरा प्रोडक्ट मिलेगा ना, ये भी ऐसा ही होगा कि इसमें भी दो बॉन्ड ये पड़े और कार्बन और ऑक्सीजन। तो हर जगह हमें यही खेल खेलना है, हर जगह। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि जहाँ भी डबल बॉन्ड है उस डबल बॉन्ड के ऊपर ही ओजोन का रिएक्शन होगा, बनेगा ओजोनाइड, और ओजोनाइड का फिर जल अपघटन हमें कराना है जिंक की उपस्थिति में। जिंक हाइड्रोक्साइड निकलेगा एज ए साइड प्रोडक्ट, और जो मेन प्रोडक्ट आएंगे वे कार्बोनिल कंपाउंड आएंगे, एल्डिहाइड या कीटोन ही बनेगा। क्या बनेगा? या तो एल्डिहाइड बनेगा और या तो कीटोन। ठीक है, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो बीच बीच में ले लिया करो, पॉज करके लिखना चाहो तो लिख लिया करो। चलो आते हैं अपने टॉपिक पर। अब देखो जरा ध्यान से, हम इसमें बात करेंगे ojoni apghatan की। पूरे के पूरे वीडियो में ojoni apghatan की ही बात होगी, सारे डाउट दूर हो जाएंगे। अब देखो क्वेश्चन नंबर चार में दिया है, निम्न यौगिकों के ojoni apghatan के पश्चात बनने वाले उत्पादों के नाम लिखिए। ojoni apghatan से कौन कौन से प्रोडक्ट बनेंगे? पहला दिया है इन्होंने पेंट टू ईन, पांच कार्बन हैं और दूसरे कार्बन पर डबल बॉन्ड है। देखो कितने कार्बन है इसमें, पांच, और दूसरे कार्बन पर डबल बॉन्ड है। तो जब आप इसका ojoni apghatan कराओगे, ओजोन से रिएक्शन कराओगे, तो यहाँ डबल बॉन्ड पे ही तो रिएक्शन होगी। इस सी एच और इस सी एच के बीच में ओ थ्री जुड़ेगा, एक ओ ऊपर जुड़ेगा, दो नीचे। देखो इस सी एच और इस सी एच के बीच में दो, एक ओ ऊपर जुड़ गया, दो नीचे। अब आप ये जो मिला ना कंपाउंड आपको, ये वाला, ये है ओजोनाइड। क्या है ये? ओजोनाइड, पेंटीन का ओजोनाइड है। ठीक है, अब इसके ऊपर आपको किसका रिएक्शन कराना है? एच टू ओ का, जिंक की उपस्थिति में। जब आप रिएक्शन कराओगे तो ये बॉन्ड गया, देखो ये वाला बॉन्ड देख रहे हैं ना आप, ध्यान से देखो बिल्कुल एकदम, ये वाला बॉन्ड टूट गया और नीचे वाला ये भी टूट गया और ये वाला बॉन्ड भी टूट गया, तो ये वाला ऑक्सीजन तो अकेला रह गया। ये अकेला ऑक्सीजन ही इस एच टू और जिंक के साथ रिएक्शन करके जिंक हाइड्रोक्साइड बना के निकलेगा एज ए साइड प्रोडक्ट, सह उत्पाद की तरह।
यहाँ क्या बचा, C H three C H two C H O, C H three C H two C H O, एक तो प्रोडक्ट ये बना और एक बना C H three C H O, C H three C H O. तो एक तो बना प्रोपेनल, तीन कार्बन वाला एल्डिहाइड एल्केनल प्रोपेनल, और एक बना दो कार्बन वाला एल्डिहाइड इथेनल। दो को एथ कहते हो ना आप, एथेनल, या फिर इसे आप एसिटल्डिहाइड भी कह सकते हो। आपको पता है C H three C H O को हम कह सकते हैं एसिटल्डिहाइड, ठीक है। तो ये बने प्रोडक्ट। अब दूसरा देखो, सेकंड पार्ट में क्या पूछा इन्होंने। सेकंड पार्ट में इन्होंने दिया है three four di, three four di methyl hept three ene. Hept माने कितने कार्बन है, सात, ये बना दिए, सात कार्बन बनाओगे पहले आप, हाइड्रोजन तो सबसे बाद में पूरे करने चाहिए। फिर इन्होंने कहा तीसरे और चौथे कार्बन पर दो मिथाइल हैं, तीसरे पर मिथाइल जोड़ दिया, चौथे पे मिथाइल जोड़ दिया, three four di methyl hept सात कार्बन बना दिए थे, थ्री इन तीसरे कार्बन पर डबल बॉन्ड बनाओ, फिर हाइड्रोजन पूरे करो। अब जब इसके ऊपर ओजोन का रिएक्शन कराओगे तो डबल बॉन्ड के ऊपर ही तो होना ओजोन का रिएक्शन। एक ऑक्सीजन ऊपर जुड़ जाएगा यहाँ, दो ऑक्सीजन नीचे जुड़ जाएंगे, इसे सी एच थ्री को थोड़ा साइड में कर लेंगे हम। देखो ये सी एच थ्री, ये कार्बन और एक कार्बन, बीच का डबल बॉन्ड गायब है, एक ऑक्सीजन ऊपर जुड़ गया, दो ऑक्सीजन नीचे जुड़ गए, और हमने सी एच थ्री को थोड़ा साइड में कर दिया। देखो ये भी साइड में कर रखा है, इसे भी। जब आप इसके ऊपर इसका जल अपघटन करोगे जिंक की उपस्थिति में, तो आपको पता है ये वाला बॉन्ड टूटना है, ये टूटना है बॉन्ड, और ये ये तीन जगह से हमने बॉन्ड टूटते हुए दिखा दिए। ये ऑक्सीजन इस एच टू और जिंक के साथ मिल के जिंक हाइड्रोक्साइड बनाने में हेल्प करेगा, जो एक सह उत्पाद है, साइड प्रोडक्ट है। अब देखो क्या बना, इतना हिस्सा कट के बाहर निकल गया, ये ये यहाँ से इतना हिस्सा कट के बाहर निकल गया। इस वाले हिस्से को देखो, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन और चौथे कार्बन पर सी ओ है और फिर सी एच थ्री है। पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे पे कीटोन है और फिर पांचवा सी एच थ्री है। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथे पे सी ओ है और पांचवा सी एच थ्री। तो ये तो कीटोन बन गया। कितने कार्बन है इसमें, नंबरिंग तो इधर से करोगे, one two three four five. तो ये बना पांच कार्बन वाला कीटोन पेंटेन, और दूसरे कार्बन पर सीओ ग्रुप है तो पेंटेन टू ऑन। एक तो प्रोडक्ट बना पेंटेन टू ऑन। उन्होंने यूं ही पूछा था कि कौन कौन से प्रोडक्ट बनेंगे ojoni apghatan से। पेंटेन टू ऑन बना। और इधर वाला हिस्सा देखना जरा, ये वाला जो कट के निकला इधर वाला हिस्सा, इसमें कितने कार्बन है, एक दो तीन चार कार्बन है, तीसरे कार्बन पर सी ओ है, तो एक दो तीन चार।
ये ब्यूटेन टू ऑन है, वैसे ब्यूटेनॉन भी लिख सकते हो, टू लिखने की जरूरत नहीं है, यदि टू नहीं लिखोगे जब भी सही है, क्योंकि ब्यूटेनॉन में तो कीटोन ग्रुप हमेशा सेकंड कार्बन पर ही आता है और कहीं आ ही नहीं सकता, ये तो सीधी सी बात है। ठीक है, अब देखते हैं इसका थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में इन्होंने दिया है two ethyl but one ene. But माने चार कार्बन बना दिए, दूसरे कार्बन पर इथाइल ग्रुप जोड़ दिया और पहले कार्बन पर डबल बॉन्ड दिखाना है तो पहले पे डबल बॉन्ड, और फिर हम हाइड्रोजन पूरे कर लेंगे। ओजोन का रिएक्शन करना है ojoni apghatan के लिए या ओजोनोलाइसिस के लिए। ये डबल बॉन्ड टूट जाएगा, एक कार्बन ऊपर जुड़ेगा, सॉरी एक ऑक्सीजन ऊपर जुड़ेगा, दो नीचे। इस सी टू एच फाइव को थोड़ा साइड में करके बना दिया, ये बन गया। जब आप इसका जल अपघटन कराओगे जिंक की उपस्थिति में तो ये बॉन्ड टूटना है, ये बॉन्ड टूटना है, ये टूटना है, ये ऑक्सीजन अकेला रह गया, ये यहाँ एच टू और जिंक के साथ मिलके जिंक हाइड्रोक्साइड के रूप में निकल जाएगा। और अब आपके पास एक तो ये वाला हिस्सा निकला है बाहर और एक ये वाला हिस्सा, ये जो निकला है C S three C H two C O C two H five, यानी सी ओ जो है ना, ये सी ओ देखो, इस सी ओ के इधर भी दो कार्बन है, इधर भी दो कार्बन है, तो हमने सी ओ के दोनों तरफ इधर भी दो कार्बन, इधर भी दो कार्बन बनाए। नंबरिंग आप किधर से भी कर लेना, सी ओ तीसरे कार्बन पर ही है, पांच कार्बन है, पेंटेन थ्री ऑन, और ये है सी एच टू ओ। देखो सी एच टू ओ को आप ऐसे लिख सकते हो एच सी एच ओ, पहले भी सिखाया है मैंने इस चीज़ को। एच सी एच ओ को हम कह सकते हैं फॉर्मल्डिहाइड, पर आई यू पी ए सी में हम कहेंगे मीथेनल, एक कार्बन वाला एल्डिहाइड मीथेनल, ठीक है, क्योंकि आई यू पी ए सी में नाम क्या होता है, एल्केनल। अब आते हैं इसके फोर्थ पार्ट पर। फोर्थ पार्ट में दे रखा है इन्होंने one phenyl but one ene. But माने चार कार्बन है, पहले कार्बन पर डबल बॉन्ड है, चार कार्बन बना दिए, एक दो तीन चार, पहले कार्बन पर डबल बॉन्ड है, पहले कार्बन पर ही फिनाइल ग्रुप है। देखो इस पहले कार्बन पर ही फिनाइल ग्रुप जोड़ दिया हमने। इसकी जगह आप सी सिक्स एच फाइव भी लिख सकते हो, ठीक है। ओजोन का रिएक्शन कराया, यहीं तो होगा रिएक्शन डबल बॉन्ड पे। ये देखो एक ऑक्सीजन ऊपर दो नीचे, डबल बॉन्ड बीच का गायब। जब आप इसका जल अपघटन कराओगे जिंक की उपस्थिति में तो जिंक हाइड्रोक्साइड निकलेगा, क्योंकि ये वाला ऑक्सीजन निकल जाएगा बाहर। फिर यहाँ से ये वाला हिस्सा अलग निकला, C S three C H two C H O, ये लिख दिया C S three C H two C.
और ये वाला हिस्सा निकला अलग, बेंजीन रिंग के ऊपर C H O. C H three C H two C H O को हम कहते हैं प्रोपेनल, तीन कार्बन वाला एल्केनल यानी एल्डिहाइड प्रोपेनल। और बेंजीन रिंग के ऊपर जब सी एच ओ होता है तो इसे कहते हैं बेंजल्डिहाइड। क्या कहते हैं? बेंजल्डिहाइड। तो ये बने प्रोडक्ट। और इसी तरीके से हमारा पांचवा क्वेश्चन स्टार्ट हो गया, चौथा क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर दिया। चौथे क्वेश्चन में यूं ही पूछा गया था कि निम्न यौगिकों का ojoni apghatan आप करोगे तो प्रोडक्ट क्या मिलेगा आपको, यही तो पूछा गया था। आते हैं पांचवें क्वेश्चन पर। पांचवा क्वेश्चन इन्होंने दिया है, एक एल्कीन ए के ojoni apghatan से पेंटेन थ्री ऑन तथा इथेनल का मिश्रण प्राप्त होता है। ठीक है, पेंटेन थ्री ऑन बना लेना, इथेनल बना लेना, एक ही संरचना में नाम दीजिए। बहुत आसान सवाल है, ऐसे सवाल पेपर में आते हैं, ध्यान रखना। इन्होंने कहा था एक तो पेंटेन थ्री ऑन है, तो पेंटेन थ्री ऑन का मतलब पांच कार्बन की श्रृंखला और तीसरे कार्बन पर कीटोन, और एक है इथेनल। तो इन दोनों संरचनाओं को आपको कैसे बनाना है इस बात को समझ लो ध्यान से। जो जो प्रोडक्ट आपको मिलते हैं ojoni apghatan से, उन प्रोडक्ट को आप ऐसे बनाओगे कि उनके ऑक्सीजन आमने सामने आ जाएंगे, और फिर इनमें से ऑक्सीजन इधर का और इधर का दोनों का रिमूव कर दो, ऑक्सीजन कार्बन और इस कार्बन के बीच डबल बॉन्ड बना दो। तो ये वो चीज़ है जिसके ojoni apghatan से ये प्रोडक्ट हमें मिला है ऊपर वाला। तो यदि आपको मान लो उन्होंने दिया डबल बॉन्डेड कंपाउंड, उसका ojoni apghatan करा के क्या प्रोडक्ट बनेगा, या तो ऐसा सवाल पूछा जाएगा, या फिर प्रोडक्ट ये बना है ये किसके ojoni apghatan से बना होगा ये पूछा जाएगा, या तो वे पूछेंगे क्रियाफल और या फिर पूछेंगे वे उत्पाद। ठीक है, क्रियाफल पूछेंगे या फिर अभिकारक पूछेंगे। अभिकारक, क्रियाफल को तो उत्पाद कहते ही हैं। ठीक है, या तो वे रिएक्टेंट्स पूछेंगे और या तो वे पूछेंगे प्रोडक्ट। तो यहाँ इन्होंने हमें क्या पूछा है, रिएक्टेंट। प्रोडक्ट दे दिए कि ojoni apghatan से एक तो पेंटेन थ्री ओन बना, एक इथेनल बना। तो यूं बताओ कि क्या था रिएक्टेंट, अभिकारक क्या था, किसके ऊपर ojoni apghatan कराया था। तो हमने पेंटेन थ्री ओन और इथेनल को इस तरीके से लिख लिया कि उनके ऑक्सीजन आमने सामने आ जाएं, और ऑक्सीजन यदि आमने सामने आ गए उनके, उन्हें निकाल दो आप। प्रोडक्ट जो आपको इस बार मिलेगा ना वो ही है जिसका ojoni apghatan करने से ये दोनों बने हैं। ये बात समझ लो बिल्कुल ध्यान से। अब इसका नाम जब आप लिखोगे तो नाम लिखने में सबसे बड़ी श्रृंखला ये है, देखो।
और इसे मान लो आप, इसे इथाइल ग्रुप मान लो। तो नंबरिंग आप इधर से करते हो जब जहाँ से मैंने कर रखी वन टू दूसरे पे डबल बॉन्ड है, और इधर से करते वन टू थ्री तीसरे पर इथाइल आता, तो दूसरे पे डबल बॉन्ड है, नंबरिंग इधर से ही इसलिए करी हमने। तीसरे कार्बन पर इथाइल है तो लिखा थ्री इथाइल, पांच कार्बन है लिखा पेंट, दूसरे कार्बन पर डबल बॉन्ड है लिखा टू ईन, ये हो गया इसका नाम। ठीक है, समझ में आई ना बात। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, सारे क्वेश्चन ऐसे ही आएंगे अब, ध्यान रखना। छठा क्वेश्चन देखते हैं, चलो क्या है। छठे क्वेश्चन में कहा एक एल्केन ए में तीन कार्बन और कार्बन वाले सिंगल बॉन्ड हैं, तीन तो हैं कार्बन कार्बन बॉन्ड, आठ हैं कार्बन हाइड्रोजन वाले सिग्मा बॉन्ड, तथा एक कार्बन कार्बन वाला पाई बॉन्ड है, कोई ऐसा एल्केन है। ए के ojoni apghatan, तो फिर यहाँ एल्कीन आना चाहिए था, एल्कीन। चलो खैर लिख दिया तो लिख दिया, बुक में मिस्टेक हो रही थी। ए ojoni apghatan से, ए के ojoni apghatan से दो अणु एल्डिहाइड जिनका मोलर द्रव्यमान चवालीस है देता है। ठीक है, ए ojoni apghatan से दो अणु एल्डिहाइड देता है जिनका मोलर द्रव्यमान है चवालीस। ए का आईयूपीएसी नाम लिखिए। भाई अब आप मुझे यूं बताओ कि परमाणु द्रव्यमान चवालीस वाला एल्डिहाइड तो ये होता है एसिटल्डिहाइड, C S three C H O जोड़ के देख लेना, कार्बन बारह हाइड्रोजन एक, कार्बन बारह हाइड्रोजन एक, ऑक्सीजन जोड़ के देखोगे चवालीस आएगा इसका परमाणु द्रव्यमान। और इसका जब ojoni apghatan करोगे आप C S three C H O का, देखो जरा, मैंने आपको सिखाया था कि जब ojoni apghatan से प्रोडक्ट ये मिला हमें, ये प्रोडक्ट मिला, दोनों यही मिले C S three C H O, तो C S three C H O के दो अणु आप बना दो, पर इस तरीके से बनाओ कि उनके ऑक्सीजन आमने सामने आ जाए, ऑक्सीजन आमने सामने आ जाने चाहिए, और ऑक्सीजन आमने सामने आगे बीच के ऑक्सीजन निकाल दो, एसिटल्डिहाइड है दोनों, निकाल दो बाहर ऑक्सीजन, और इस सी एच और इस सी एच के बीच डबल बॉन्ड आ जाएगा। ये वो रिएक्टेंट है, अभिकारक है, जिसके ojoni apghatan से ये दोनों हमें मिले थे, ये और ये। इसका नाम बताना है, नाम तो आप बता ही दोगे, नंबरिंग किधर से भी कर लो, डबल बॉन्ड दूसरे कार्बन पर ही आएगा। ठीक है, तो इसका नाम हो जाएगा, चार कार्बन है, ब्यूट टू ईन। तो जैसे कि इससे पहले क्वेश्चन में हमें दिया गया था कि ये वाले प्रोडक्ट मिले हमें ojoni apghatan से, तो रिएक्टेंट क्या था, ये वाला उत्पाद मिला तो अभिकारक क्या था। इसी तरीके से इन्होंने उत्पाद दे दिए थे, एसिटल्डिहाइड डायरेक्ट तो दिए नहीं इन्होंने, पर इन्होंने हिंट दिया हमें।
तो हमें पता चल गया प्रोडक्ट ये है, तो दोनों प्रोडक्ट को ऐसे बना दो कि उनके ऑक्सीजन आमने सामने आ जाएं और दोनों ऑक्सीजन उनमें से रिमूव कर दो। जो भी चीज़ हमें मिलेगी वही था अभिकारक, वही था रिएक्टेंट जिसके ojoni apghatan से ये प्रोडक्ट हमें मिले थे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। सेवन्थ क्वेश्चन भी बिल्कुल ऐसा ही है, ध्यान से देखना। एक एल्कीन के ojoni apghatan से प्रोपेनल तथा पेंटेन थ्री ओन प्राप्त हुए। दोनों प्रोडक्ट दे दिए ojoni apghatan से जो मिले हमें। एल्कीन की संरचना सूत्र क्या है? बहुत बढ़िया, देखो जरा, इन्होंने हमें दिया है कि एक एल्कीन है उसके ojoni apghatan से हमें एक तो मिला था प्रोपेनल और एक मिला था पेंटेन थ्री ओन। तो वो क्या रिएक्टेंट था या कौन सा एल्कीन था जिससे ये दोनों चीज हमें मिली? तो हमने प्रोपेनल का भी संरचना बना लिया और पेंटेन थ्री ओन का भी बना लिया, पर ऐसे बना लिया कि इनके ऑक्सीजन एक दूसरे के आमने सामने आ जाएं और फिर इनके ऑक्सीजन को रिमूव कर दिया बॉक्स में बंद करके, देखो माइनस कर दिया O2। अब इस CH और इस C के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। क्या आ गया देखो, CH और C के बीच डबल बॉन्ड आ गया, CH और C के बीच डबल बॉन्ड। तो ये जो प्रोडक्ट हमारा यहाँ मिलाना हमें, ये वास्तविकता में अभिकारक है, रिएक्टेंट है, वो चीज है जिसके ojoni apghatan से आपको ये दोनों चीज मिली थी। अब इसका नाम लिखना है। नाम लिखने के लिए आप इसे तो मान लो कार्बन परमाणु की सबसे बड़ी श्रृंखला, और ये जो है आपका इसे मान लो इथाइल को साइड चेन। नंबरिंग इधर से करोगे वन टू थ्री, तीसरे पे ही डबल बॉन्ड है, तीसरे पे ही इथाइल ग्रुप है, और इधर से करोगे वन टू थ्री, तीसरे पे डबल बॉन्ड तो आ जाएगा पर तीसरे पे इथाइल ग्रुप नहीं आएगा, तो इसलिए नंबरिंग इधर से ही करनी ज़्यादा ठीक है। और इधर से जब आप नंबरिंग करोगे तो तीसरे कार्बन पर इथाइल है तो हमने लिखा थ्री इथाइल, छः कार्बन है तो हमने लिखा हेक्स, तीसरे नंबर पे डबल बॉन्ड है हमने लिखा three ene, three ethyl hex three ene. बताओ समझ में आ रही क्या बात? ठीक है बेटे, तो इस तरीके से आज हम इतने ही क्वेश्चन करेंगे बस। कितना कौन सा था ये क्वेश्चन? सातवां था, देखता हूँ, सातवां था ना ये क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन था। इसके बाद के क्वेश्चन हम करेंगे कल, ठीक है। ये सातवां क्वेश्चन हो गया आपका। बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.